आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
दोस्तों नमस्कार, मैं colonel Ajay, CEO Ajay astro money guru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 27 जुलाई सन 2022। आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे आज का राशिफल, एग्रो कमोडिटीज पर होने वाली हलचल, share bazaar में क्या संभावना है और नॉन एग्रो कमोडिटीज के अंदर क्या हो सकता है। सबसे पहले आज का राशिफल। भारतीय ज्योतिष में 12 राशियों को 4 तत्वों में डिवाइड किया गया है: अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल। अग्नि तत्व की 3 राशियां 1, 5, 9 मेष, सिंह और धनु राशि मिश्रित रुख की तरफ इशारा कर रही हैं, जबकि वायु तत्व की राशियां 2, 6, 10 वृषभ, कन्या और मकर आज लाभ कमाने की स्थिति में रह सकती हैं, जबकि वायु तत्व की राशियां 3, 7, 11 यानी मिथुन, तुला और कुंभ राशि मिश्रित रुख की तरफ इशारा कर रही हैं। जल तत्व की 3 राशियां कर्क, वृश्चिक और मीन राशि आज सावधानी रखने की आवश्यकता है। ये था आज का राशिफल। अब एग्रो कमोडिटीज के अंदर क्या संभावनाएं बन रही हैं। गौरतलब है कि गेहूं के अंदर अमेरिकन यूएसडी agriculture डिपार्टमेंट ने भारतीय गेहूं पर एक रिपोर्ट के जरिए कहा है कि भारत में इस साल 9 करोड़ 90 लाख टन गेहूं के उत्पादन की उम्मीद है। साथ साथ ये भी कहा है कि भारत सरकार के जो आंकड़े थे, यानी भारत सरकार ने इनिशियली जो गेहूं के उत्पादन के आंकड़े थे वो 11 करोड़ से अधिक उत्पादन की बात कही थी, लेकिन उसके बाद में तेज गर्मी और लू के वजह से production कम बताया गया और उसके बाद कर लगभग 10.5 करोड़ टन गेहूं के उत्पादन की बात कही थी। लेकिन अमेरिकन रिपोर्ट ये कह रही है कि भारत के अंदर गेहूं का उत्पादन 9 करोड़ 90 लाख टन ही है। और ये भी एक गौरतलब है कि 9 करोड़ 90 लाख टन के आसपास गेहूं का कंजम्पशन यानी इसकी खपत भी भारत में मानी जाती है। लेकिन यह भी एक विशेष नोट करने वाली बात है कि भारत से लगभग 60 लाख टन गेहूं का निर्यात हो चुका है। इस बार गेहूं के निर्यात में बड़ी तेजी की वजह रूस और यूक्रेन के बीच लड़ाई की प्रमुख वजह है, जबकि रूस और यूक्रेन से काफ़ी बड़ी मात्रा में अनाज का निर्यात पूरे विश्व में होता है।
अब महत्वपूर्ण ये बात रहेगी क्योंकि 60 लाख टन से अधिक गेहूं का निर्यात हो चुका है और सरकार ने गेहूं के निर्यात पर सशर्त रोक भी लगा रखी है। अब उसको देखते हुए भारत के जो खाद्यान्न भंडार है उसके अंदर भी लगभग 55% की गिरावट दर्ज हुई है साल दर साल के मुकाबले, क्योंकि सरकार ने लगभग 4.5 करोड़ टन गेहूं की सरकारी खरीद का जो लक्ष्य रखा था वो पिछड़ गया है और उसमें लगभग 55% की गिरावट है। इन सबको देखते हुए गेहूं के दामों में तेजी दर्ज हुई है। अब महत्वपूर्ण यह है कि आने वाले समय के अंदर गेहूं कैसा रहेगा। कुछ सुरसुराहट बाजारों में ये भी आ रही है कि सरकार गेहूं के तेजी पर रोक लगाने के लिए लिमिट लगाने तक का सोच सकती है। देखना यह है कि ये क्या हो तो क्या आगे संभव होगा, लेकिन ये तो निश्चित है कि गेहूं के दाम बहुत तेजी से बढ़े हैं। दोस्तों, ये था गेहूं पर आज का अपडेट। अब हम चर्चा करेंगे आज क्या होने की संभावना है। कॉटन सीड oil cake यानी कपास या खली में गिरावट की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता, इसमें गिरावट हो सकती है। साथ साथ यदि हम देखें गवार सीड में भी आज बड़ा उतार चढ़ाव रहने की संभावना है। ये था आज के एग्रो वॉच। अब हम चर्चा करेंगे कि share bazaar में क्या संभावना है। भारतीय share bazaar के अंदर शुरुआती दौर के अंदर तेजी की संभावनाएं बन सकती हैं और लेकिन ऊपरी स्तर पर मुनाफा वसूली की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। निफ्टी के अंदर और sensex के अंदर पिछले कल जबरदस्त गिरावट दर्ज हुई थी, जिसका आकलन विश्लेषण हमने आपको हमारे पिछले शो में दिया था। आज कुछ रिकवरी के चांसेस बनते हैं, लेकिन ऊपरी स्तर पर ये तेजी बनी रहेगी, इसके अंदर एक संशय पैदा हो रहा है क्योंकि टेक्निकल लेवल्स के ऊपर ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली भी संभवतः देखने की उम्मीद है। अतः यदि आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो आपको अतिरिक्त सावधानी जरूर रखनी चाहिए ऊपरी स्तर के ऊपर। साथ साथ कुछ चंद एक स्टॉक हैं जिस पे आपको नजर रखनी चाहिए। आज पिडिलाइट इंडस्ट्री के ऊपर नजर रखिए, इसमें तेजी की संभावना है, लेकिन साथ साथ आप टाटा स्टील और कोल इंडिया जैसे स्टॉक्स पे आप भी नजर रख सकते हैं। ऊपरी स्तर पर गिरावट की संभावना है से इनकार नहीं किया जा सकता। दोस्तों, ये सभी विश्लेषण आपको इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर किया जा रहा है। आप कोई भी व्यापारिक निर्णय लेने से पहले अपने जानकार सलाहकार या अपने विजडम का इस्तेमाल कर सकते हैं। Risk management is mandatory tool for short term trading. You need to be careful while trading for the short term. दोस्तों, आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा, आप इसमें अपनी राय अवश्य दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो शायद चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं बेल आइकन को पुश करना भी बिल्कुल ना भूलें। All the very best, good luck, happy trading.
आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुंचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।